एस्ट्रोगुरु चैनल के सभी प्यारे दर्शकों को नमस्कार। बंधुओं, मैं आज लेकर के आया हूँ शुक्र ग्रह के उपाय। शुक्र ग्रह आपका किस जगह पर बैठा हुआ है आप कुंडली में देखिए। अगर आपका शुक्र शुभ है तो आपको शुभ उपाय करने हैं। शुभ के उपाय करने से और शुभ हो जाएगा। यदि अशुभ है तो अशुभ को ठीक करने के लिए भी हम आपको उपाय बता रहे हैं। मैं एक निवेदन करना चाहूँगा। देखिए, मैं बाय फेस नहीं आपके सामने आ रहा हूँ अभी। मैं पहले भाई बहुत बार कह चुका हूँ, मेरी कोई अपनी मजबूरी है, समय अथवा सामग्री उपलब्ध ना होने के कारण मैं सामने नहीं आ पा रहा हूँ। इस पर कई भाई बहन हमारे टिप्पणी दे रहे हैं। खैर, आऊँगा ज़रूर आपके सामने। तो आज हम अपना मुख्य विषय बता देते हैं। ज्योतिष के तीन स्कंधों में से विशिष्ट स्कंद ये फलित ज्योतिष है। यदि आप गणित ज्योतिष जानना चाहते हैं तो मैं कहूँगा कि ज्वाइन बटन दबा करके आप ज्वाइन लीजिए। महीने में आपको दो या तीन दिन वीडियो के जरिए सिखाऊंगा, बताऊंगा कुंडली बनाना और कुंडली के सूत्र बताऊंगा। लेकिन बोल दीजिए कि मैं इसमें सूत्र आपको बताऊं, वो मेरे से संभव नहीं है, अभी वक्त नहीं है अथवा सामग्री नहीं उपलब्ध है या एडिटर नहीं है। चलिए, मैं अपने मुख्य विषय पर आपको ये बताना चाहूँगा कि यदि आदमी का शुक्र ग्रह खराब हो तो सारी ज़िंदगी तबाह हो जाती है। ना तो उसके पास धन टिकता है और ना ही उसको बच्चे और पत्नी का सुख प्राप्त होता है, ना ही उसको इस लोक में कीर्ति मिलती है। और लक्ष्मी शुक्र ग्रह की स्वामिनी होने के कारण जिसका शुक्र ही नहीं ठीक है तो लक्ष्मी कैसे आएगी उसके पास? तो उसके संदर्भ में हम आपको ये विषय दे रहे हैं। यदि आपको अच्छा लगता है तो ज़रूर सुनिए, नहीं तो आप वीडियो छोड़ दीजिए। मैं आपको ये नहीं कहता हूँ कि आप ज़बरदस्ती देखिए, लेकिन प्लीज़ कमेंट अपने सही करिएगा, क्योंकि मैं अपनी विद्या का अपमान ना सुनना चाहता हूँ और ना ही किसी के विद्या का अपमान करता हूँ। आप सब लोग विद्वान हैं, धन्यवाद है, लेकिन मैं मेरी विद्या जिस गुरु से मैंने शिक्षा ली है, मैं अपने उस गुरु का सम्मान करता हूँ। तो सबसे पहले हम चर्चा करेंगे शुक्र के लग्न भाव पर। मान लीजिए आपका शुक्र लग्न में बैठा है, यहाँ मैं ये बात और वही कह दूंगा कि शुक्र किस राशि में है, नीच का है, उच्च का है, वह राशि जल तत्व है, अग्नि तत्व है, वायु तत्व है, पृथ्वी तत्व है, तत्व क्या है, इन सब का विचार जरूर करना चाहिए। और अगर इन सब के विचार के लिए आप जानना चाहें तो मैं धीरे धीरे आपको वीडियो जरूर दूंगा, लेकिन अगर आप लगातार जानना चाहते हैं तो ज्वाइन बटन पर आकर के ही आप ज्वाइन करके जानकारी ले सकते हैं। तो हम आपको वीडियो कॉलिंग के माध्यम से सभी को ग्रुप के द्वारा सिखाएंगे, बताएंगे, और कई मेंबर्स हैं इसमें, ठीक है। तो यदि शुक्र आपका लगन में है, शुभ हुआ तो क्या फायदा देगा और क्या लाभ के उपाय करने चाहिए। नंबर एक, जिसका शुक्र शुभ है और लगन में है वो व्यक्ति पहली बात तो सवारी का सुख, वाहन का सुख परिपूर्ण प्राप्त करता है। मतलब समस्त सामग्री, जीवन के सुखोपभोगी सामग्री उसके पास उपलब्ध होगी और बड़ा ही ऐसा आदमी हंसमुख होता है। यहाँ तक कि उसके अंदर काव्य करने की क्षमता होती है, एक शायरी उसके अंदर से जागृत होती है, वो शायर होता है और बड़े सुंदर सुरीले तरीके से अच्छे वस्त्रों का यानी पोशाक पहनने का बड़ा शौक होता है। धनाढ्य तो होता ही है। और हाँ, ऐसे लोग जो है ना, काम क्रीड़ा में स्त्री के साथ वक्ष का स्पर्श, चुंबन अधिक करते हैं। शुक्र के ये गुप्त भेद हैं, तो प्लीज़ इसको अन्यथा मत लीजिएगा, क्योंकि मनुष्य का चोला मिला है, इसके साथ विषय लगे हुए हैं, छह विकार लगे हुए हैं, और इनके चलते हमने इनका हाल बताना है ग्रहों के माध्यम से। जो व्यक्ति शुभ शुक्र से युक्त होगा वो कभी किसी स्त्री का अपमान नहीं करेगा। स्पष्ट लिखा हुआ है कि यत्र पूज्यन्ते नारी रमन्ते तत्र देवता, जहां नारियों की पूजा होती है वहां देवताओं का वास होता है। तो जिसका शुक्र लगन में है, शुभ है, तो वो किसी भी स्त्री का अपमान नहीं करेगा। आगे हम अशुभ पर भी बता देते हैं कि यदि अशुभ है तो क्या होगा। अगर आपका शुक्र है अशुभ तो ऐसे आदमी कबूतरबाजी करते हैं, यहां से वहां, वहां से वहां चीजें उठाकर ले जाना, ले जाना, ले आना, और स्त्रियों के प्रति ताका झांकी करने का बड़ा स्वभाव गंदा रहता है। और अगर इस प्रकार के लोग अपने परिवार के मुखिया बन जाएं तो परिवार की नौका डुबो देते हैं।
माँ का अनिष्ट करते हैं ऐसे लोग जिनका शुक्र लग्न में है, ऐसे लोगों का शुक्र माता का अनिष्ट कर देता है और अक्सर विवाह में बड़ा विलंब हो जाता है। स्त्री हमेशा रोग से पीड़ित रहती है। ऐसे व्यक्ति को गुप्तांग में कोई ना कोई परेशानी आती ही आती है। धन का नुकसान जब होता है तो 16 से 36 साल की उम्र में और संतान सुख में विघ्न आता है और स्त्री पुरुष में दूरी बनी रहती है। अगर आपका शुक्र हुआ अशुभ तो ये होगा। तो अब अगर अशुभ है लग्न में शुक्र आपका तो उसका उपाय क्या करें, बड़े ध्यान से सुनिएगा। नंबर एक, हम आपको नौ उपाय बताएंगे इसमें। अपने चाल चलन को ठीक रखें, ताका झांकी ना करें शुक्र ठीक करने के लिए। नंबर दो, गौ ग्रास जरूर देना, कौवे को भी, कुत्ते को भी और गऊ को प्रतिदिन आप भोजन अपने हिस्से से निकाल के देना शुरू करें, शुक्र ठीक हो जाएगा। उपाय नंबर तीन, शुद्ध चांदी ससुराल से ले लीजिए। और नंबर चार, किसी से सलाह मशवरा करके ही आप या कोई जब ना काम शुरू करे तो बिना घर के किसी महिला वर्ग से, माता से, बहन से, किसी से सलाह लेकर के ही आप काम शुरू करें जब नया काम शुरू करें। नंबर पाँच, गौमूत्र का प्रयोग करना। जैसे जहाँ सोते हैं वहाँ आसपास शीशी में गौमूत्र रखें, सुबह चरणामृत की तरह जल में मिला करके पिएं और छिड़काव करें। नंबर छः, जौ खाने वाली जौ होती है, सरसों या फिर चेरी, सतनाजा का दान करना चाहिए शुक्रवार। उपाय नंबर सात, स्त्री के सिर पर सोना पहनाने से भी आपका शुक्र ग्रह ठीक हो जाता है। कोई सुई बना लिया, छोटा सा क्लिप बना लिया और अपनी स्त्री के लिए सिर पे सोने का सुई बनवा करके पहनाएं शुक्रवार को, इससे आपका शुक्र ग्रह ठीक हो जाता है।
चलिए, नंबर आठ, अगर आप देवताओं की और गुरु की पूजा नहीं करते हैं तो शुरू कर दीजिए, अन्यथा आपके पास शुक्र धन नहीं टिकने देगा। नंबर नौ, सबसे बड़ी बात, जब उम्र का पच्चीसवां साल हो तो उसमें कतई विवाह ना करें। जिन लोगों का शुक्र नीच का अशुभ बैठा हो लग्न में, उनके लिए। चलिए, शुक्र यदि आपका दूसरे घर में है मान लीजिए, और शुक्र शुभ है तो शुभ में क्या लाभ होगा आपको? फलित ज्योतिष कहता है कि जिनका शुक्र शुभ है वो धनवान होते हैं और व्यापार में निरंतर धन कमाते हैं। ऐसे जातक ससुराल के लिए अत्यंत शुभ होते हैं। या तो ऊंचे अधिकारी पद पर रहते हैं या फिर आर्ट, गायन कला और श्रृंगार सामग्री के व्यापार, कॉस्मेटिक्स वगैरह का व्यापार, श्रृंगारिक सामान से लाभ होता है। समाज में अच्छी पैठ और समाज की सेवा करने वाले समाज सेवक हो जाते हैं ऐसे लोग। अत्यंत सुंदर पोशाक में रहने वाले, सुगंधित द्रव्यों का इस्तेमाल करने वाले, मिट्टी और चौपाए पशु या ट्रांसपोर्टिंग, कार, मोटर इत्यादि से धन लाभ इनको होता है। अगर ये स्त्री के साथ संपर्क में रहते हैं तो काम क्रीड़ा के समय स्त्री के साथ गुप्तांगों को स्पर्श करने में इनको सुख मिलता है। अब देखिए, अगर अशुभ हुआ तो पारिवारिक जीवन में कलह हो जाएगी, संतान के बीच में विघ्न रहेगा। क्या होता है अशुभ योग में कि बच्चा गोद लेना पड़ जाता है, और अशुभ होने के कारण अशुद्ध औरतों से, यानी कुलटा स्त्रियों से, वेश्यागामी ऐसे लोग होते हैं। और स्त्री रोगी अथवा फिर ऐसे लोग अपनी औरत से दुखी रहते हैं। ज्यादातर दवाइयों का बनाने का काम करते हैं ये, बाजीकरण, जादुई काम इनको बड़े अच्छे लगते हैं। ठीक है, ऐसे लोगों को राग और रंग से द्वेष रहता है, उनको गाना बजाना इससे नफरत रहती है। घर में किसी को प्रवेश नहीं करने देंगे। आलू इत्यादि का व्यापार घर में परिवार में कोई न कोई जरूर करता होगा। उपाय क्या करें? अगर अशुभ है दूसरे घर में शुक्र ग्रह है तो उपाय हम आपको बता रहे हैं, नोट कर लीजिए। एक पशुपालन का काम जरूर करें। घर में अपने यहाँ कोई आए तो उसको पानी, जल, भोजन, मिष्ठान जरूर दें, खाली हाथ न मोड़ें। हमेशा आलू, दही, देसी घी इत्यादि का दान शुक्रवार को करते रहें। बिना सींग वाली गाय की सेवा करते रहें। तो इससे आपका शुक्र ग्रह ठीक होगा। यदि आपके मर्दानगी में कोई कमी आती है तो मंगल की चीजें कहीं से मिलें आपको तो उनका प्रयोग कतई न करें, नहीं तो आपके अंदर आंतरिक कमजोरी आ जाती है। ये बात रही है दूसरे घर में शुक्र की, जो मैंने आपको उपाय बताया। हालांकि हम आपको चिन्ह जरूर दे देंगे इसमें, बाकी मैं वीडियो में चूँकि ऑडियो है ना, तो इसमें आपको हम लिखकर या वैसे कुछ समझाना मेरे लिए मुश्किल है, परंतु चिन्ह जरूर आपको हम दे देंगे कि दूसरे घर में शुक्र है, लग्न में शुक्र है, तीसरे घर में शुक्र है, तो आपको हम निशानियां दे देंगे। यदि आप कुंडली देखना नहीं जानते तो सीख लीजिए। दो घरों के बाद हम तीसरे घर में चलते हैं। शुक्र अगर तीसरे घर में है और शुभ है तो क्या फल होगा, अशुभ है तो क्या फल होगा, और अशुभ है तीसरे घर में तो उसका उपाय क्या करेंगे। जब शुभ होगा शुक्र तो स्त्री ऐसे लोगों की इतना साथ देती है, यानी पुरुष बन करके ऐसे लोगों का साथ उनकी स्त्री देती है। चाहे व्यापार में हो, चाहे घर गृहस्थी में हो, हर जगह स्त्री आगे चल करके उनका सहयोग देगी। ऐसे आदमी पर स्त्रियां हमेशा मुग्ध रहती, मोहित रहती हैं, अट्रैक्ट रहती हैं। स्त्री का सम्मान करने वाला ऐसा आदमी होता है और तीर्थ यात्राओं में बड़ी रुचि रखता है तथा लाभ भी मिलता है। ऐसे लोग जब महिला के संपर्क में आते हैं तो स्त्री के जंघाओं का और मुख का रसपान जरूर करते हैं।
निशानियां पक्की हैं ये कि ऐसे लोगों की स्त्री बहुत सत्यवान होती है, सावित्री की तरह, जिसका तीसरे घर में शुक्र है और शुभ है तो। और शुभता बढ़ाने के लिए उपाय हम आपको बताएंगे। चलिए, तो शुभ की बात हो गई। अगर अशुभ हुआ शुक्र तो क्या आपको नुकसान देगा, क्या परहेज करना चाहिए, क्या उपाय करना चाहिए। देखो, ऐसा आदमी जिसका तीसरे घर में शुक्र है और अशुभ है तो चाहे अरबोपति हो, लाखोंपति हो, फिर भी दुखी रहेगा। कब तक? 16 से 24 और 24 से 34 साल तक उसकी स्त्री की सेहत खराब रहेगी। बहन और भाई के द्वारा धन का नुकसान होता है। बाप की दौलत से धन दौलत जमीन के बदले पुस्तकों की लाइब्रेरी या गाने बजाने के यंत्र मिलेंगे, यात्रा से नुकसान मिलता है। अब क्या करें उपाय? नंबर एक, ऐसे लोग, पहले तो उनका निशानियां बता देता हूं। एक से अधिक स्त्रियों से संबंध रखते हैं, यानी घर कंजर घाट बना देते हैं। उपाय नंबर एक, बुजुर्गी घर की पुरानी दहलीज को नष्ट ना करे। जो आपकी चौखट है वो बेचे ना, बर्बाद न करे, उसका सम्मान करें, तो आपका घर शुक्र मजबूत कर देगा। और दूसरा है, मंगल की चीज़ों का प्रयोग ना करें। अगर आपके घर में कभी तबला नहीं बजा है, ढोलक नहीं बजी है, तो कोशिश करके शुक्रवार के दिन अपने घर में तबला, ढोलक की थाप और झनकार, घुंघरों की झनकार बजा दीजिए। घर में रख लें और थोड़ा बजा दिया तो इससे आपके घर में जिंदगी सुखद हो जाती है आपकी। तीसरे घर में अशुभ शुक्र का ये परिणाम और उपाय। चलिए फलित ज्योतिष के अंतर्गत हम आगे चौथे घर में चलते हैं। मान लीजिए चौथे घर में शुक्र आपका बैठा है। मैंने आपको पहले भी बता दिया है कि तत्व जरूर देख लेना कि शुक्र है, शुभ है या अशुभ है, आपको पता चल जाएगा। यदि अशुभ है चौथे घर में शुक्र, तो आपको अशुभ के परिणाम जो मिलेंगे वो भी मैं आपको बता रहा हूँ साथ साथ में। तो पहले हम शुभ के बता देते हैं। चौथे घर में शुक्र है आपका, तो आपको क्या क्या फल होगा। ऐसा आदमी अपने माँ की सेवा बहुत करता है। जमीन जायदाद, फोर व्हीलर और दुधारू पशु ट्रांसपोर्टिंग, इनको ज़्यादातर भार वाहन से लाभ मिलता है। गाड़ियां चलवाना और बुजुर्गों की जायदाद इनको मिलती ही मिलती है। संतान से ऐसे लोग सुखी होते हैं। और हाँ, इनके अंदर एक सामर्थ्य होता है कि एक समय दो स्त्रियों से संपर्क शक्ति होती है। जनता जनार्दन की सेवा करने वाले नेता होते हैं इसे। ज़्यादातर स्त्री के अधरों का चुंबन और स्तन का मर्दन करते हैं। ऐसा निशानियां हैं यदि शुभ है शुक्र आपका चौथे घर में। और ऐसे लोगों के लिए निशानियां घर में, इनको दही बड़ा अच्छा लगता होगा, दही बहुत ही प्रिय लगता होगा और एक ही स्त्री से ये सुखी रहते हैं। अगर इनकी अधिक स्त्री हुई तो समझ लेना शुक्र बुरा हो गया। अगर शुभ है तो ऐसा होगा, अशुभ हो तो कैसा होगा? घर गृहस्थी की जिंदगी दुखी रहेगी, माँ और अपनी पत्नी से झगड़ा रहा करेगा, स्त्रियों के इश्क में बदनाम, दुखी और निराश रहते होंगे, आशिक मिजाजी, संतान के लिए विघ्न आएगा, शादी से तीन या पाँच साल तक संतान नहीं होगी, वाहन से दुर्घटना, मोटर बाइक इत्यादि से नशीली चीज़ों का सेवन करने वाले, यहाँ तक दो औरतें रखने वाले, और दोनों ही बेचारी दुखी होंगी औरतें। अगर ये किसी की सेवा भी करते हैं चौथे घर में नीच के शुक्र वाले, तो स्वार्थ के लिए करेंगे। निशानियां क्या होंगी अगर अशुभ शुक्र है तो? घर में तालाब की मिट्टी, आसपास तालाब की मिट्टी होगी, बहन साली लड़की की अशुभ जिंदगी रहती है, बहन और साली की। अब उपाय क्या करें यदि अशुभ है तो? अपनी स्त्री से दो बार विवाह करना, लग्न करना, उपाय नंबर एक। विवाह के समय गाय और बछड़े, बछड़े वाली गाय का दान कर देना, चौथे घर में अशुभ शुक्र ठीक हो जाएगा। तीसरा उपाय है चाल चलन गंदा न रखें, जैसे शराब, कबाब, इश्क, शबाब, इनसे दूर रहें।
एक उपाय बड़ा खास है, आड़ू जानते होंगे, आड़ू फल होता है। तो आड़ू का जो फल होता है उसका गिटक होता है अंदर का बीज, उसमें छेद करके उसमें सुरमा भर करके एकांत में दबा दीजिए। अगर शुक्र अशुभ है तो शुभ हो जाएगा। पीली वस्तुएं कुएं में, जैसे बादाम भी, चने की दाल इत्यादि कुएं में देने से आपको डालने से लाभ होगा। घर की छत के ऊपर तालाब की मिट्टी चिकनी, हालांकि आजकल कोई प्रयोग नहीं करता, लेकिन किसी न किसी बर्तन में तालाब की चिकनी मिट्टी भर करके आप रख दीजिए। वैसे अगर कच्चा हो तो घर चिकनी मिट्टी से लीपना छत को। ये भी नहीं हो सकता तो आठवां उपाय बताता हूँ। घर की छत के ऊपर शहद से भरा हुआ मिट्टी का बर्तन दबा दीजिए, आपका अशुभ शुक्र ठीक हो जाएगा। चलिए, ये तो रही चौथे घर की बात। पांचवें घर में शुक्र शुभ और अशुभ के क्या लक्षण हैं, उपाय के साथ साथ फलादेश। पांचवें घर में शुक्र शुभ है तो ऐसा आदमी अपने देश के प्रति कुर्बान हो जाने वाला, देश प्रेमी, और ऐसे आदमी की जो स्त्री होती है, पत्नी होती है, बड़े अच्छे उच्च घराने से आती है, बहुत अच्छे सलाहकार होते हैं ऐसे लोग, बहुत अच्छे चाल चलन के होते हैं, जुआ सट्टा लाटरी इनसे इनको धन लाभ मिलता है और अच्छे ऊंचे अधिकारी रैंक पर होने का योग बन जाता है। प्रेम में सफलता मिल जाती है, प्रेम प्रणय में संगीत से बड़ा प्रेम रहता है, संतान से ऐसे लोग सुखी रहते हैं और स्त्री के साथ इनको काम क्रीड़ा में पीठ और गालों का स्पर्श, इनका चुंबन करना इन्हें अच्छा लगता होगा। शुक्र पंचम में अगर शुभ है तो ये गुण होंगे। तो निशानियां यही हैं ऐसे लोगों की जिसका शुक्र शुभ है कि उसको देश से और परिवार से बहुत प्यार होगा। यहां पर अगर अशुभ शुक्र है पांचवें घर में तो अब क्या होगा, ऐसे आदमी ससुराल से दुखी हो जाएंगे। यदि इन्होंने प्रेम विवाह किया तो धन परिवार से दुखी। अगर चरित्र खराब हुआ तो जैसे आ, किसी पेड़ में फंसी हुई पतंग बेचारी निकलती नहीं, उलझ जाती है। और धर्म की आड़ में लोगों से धोखा करने वाले ऐसे ही लोग होते हैं। जब नर संतान होगी तो बहुत देर हो चुकी होगी। गर्भपात बहुत करवाते हैं ऐसे लोग। निशानियां भी हैं, बुआ, मौसी और बहन का धन जरूर खाते हैं, इसलिए इनको परेशानी आती है।
अगर आपका शुक्र अशुभ है तो चेक कर लीजिए अपने घर में आवा रखा होगा कुम्हार का, ईंट का भट्ठा आसपास होगा और उस औरतों का रसिया स्वभाव में। क्या करें उपाय कि शुभ हो जाए। नंबर एक, चाल चलन को ठीक रखें। नंबर दो, गाय की सेवा शुक्रवार जरूर करें। नंबर तीन, लड़की या लड़का विवाह से पहले एक दूसरे को ना देखे यदि शुक्र पंचम हुआ तो। प्रेम विवाह या माता पिता की इच्छा के विरोध में कभी भी अपनी शादी न करें। पांचवा उपाय यह है कि ऐसा व्यक्ति जातक उसकी स्त्री अपने स्त्री के गुप्तांगों को दूध और दही से धुले तो शुक्र आपका शुभ हो जाता है। चलिए छठे भाव में आते हैं, शुक्र की स्थिति देखते हैं। शुभ है तो संतान के लिए शुभ होता है, राज्य का अधिकारी बनता है इस आदमी, और शादी के बाद ऐसे लोगों की किस्मत चमक जाती है। ससुराल से लाभ मिलता है। ये वाहन और चौपाए पशु इत्यादि के शौकीन होते हैं। शत्रुओं पर विजय प्राप्त होती है और स्त्री के साथ विषय के समय भग का चुंबन करना इनको या घर्षण करना इनको अच्छा लगता है, जिसका शुक्र खट छठा छठा स्थान पर शुभ हो तो। ऐसे लोग अगर बुरा भी करें, सरल होते हैं, ऐसे लोग अगर बुरा भी करें तो परमात्मा उनके साथ अच्छा करता है। ऐसा योग बनता है छठे अगर शुभ है शुक्र तो। ऐसा व्यक्ति भोला भाला होता है ना, तो भगवान भोले भाले का साथ देते हैं। अच्छा, छठे घर में अगर अशुभ शुक्र हुआ तो देखो आपके साथ ऐसी घटनाएं घटती हों तो समझ लेना कि अशुभ है। ऐसे लोगों की स्त्री बच्चे नहीं जन्म दे सकती, बांझ, संतान से दुखी रहती है। ऐसे लोगों का स्वभाव दूसरे की स्त्री में ज़्यादा इंटरेस्ट रखते हैं। गुर्दे और चमड़ी के रोग जरूर होंगे। राज दरबार में धन हानि, इनकम टैक्स, हिल टैक्स, इनसे खतरा, मानहानि होती है। बहन के लिए ऐसे लोग अशुभ होते हैं और ननिहाल ससुराल को कष्टकारी होते हैं। छठे में जिसका शुक्र अशुभ हो, यदि अशुभ है तो उसका उपाय भी है।
देखिए, आपका अगर शुक्र अशुभ है छठे घर में तो निशानी ये होगी कि आपकी पत्नी नंगे पांव चलती होगी, उसको शौक होगा नंगे पांव चलने का, चप्पल नहीं पहनेगी, तो ये आदत छुड़वाइए। अब उपाय नंबर से नोट कर लीजिए, चार उपाय हैं इसके। मंगल की चीज़ों जैसे लाल दवाई इत्यादि से स्त्री अपने गुप्तांगों को धोए तो शुक्र ठीक हो जाता है। ठोस चांदी का टुकड़ा ले लीजिए और अपने पास रखिए और सभी स्त्रियों का सम्मान करिए। चौथा उपाय है, स्त्री को कभी भी नंगे पैर नहीं चलने देना, नहाते समय भी नंगे पैर जमीन पर न रखे छठे घर में यदि शुक्र है और अशुभ है तो। अब हम बहुत अच्छे सातवें घर में जो कि शुक्र का अपना स्थान है वहां पर चलते हैं, देखते हैं शुभ और अशुभ की अवस्था में। बड़े ध्यान से सुनिएगा। ऐसा आदमी बड़ी उम्र वाला होता है जिसका सातवें घर में शुक्र होता है और शादी पच्चीसवें साल में हो जाती है और पच्चीसवें साल में शादी करना इनके लिए मंगलमयी होता है। घर गृहस्थी बड़ी सुखी रहती है, ससुराल पक्ष से धन संपत्ति आदि लाभ मिलता है इनको। और अगर ये बिजनेस करते हैं तो साझेदारी वाले बिजनेस, पार्टनरशिप में बिजनेस बहुत फलित होते हैं। जैसे फोटोग्राफी है, वीडियोग्राफी है, चित्रकारी है, इनमें बड़ी रुचि होगी। और जब अपने स्त्री के संसर्ग में आएंगे तो मुख और स्तन का चुंबन करने का बड़ा शौक, स्पर्श करने का शौक होता है। आपके आसपास या आपके घर में सफ़ेद गाय जरूर रहती होगी, कांसे का बर्तन जरूर होगा। यदि अगर नहीं तो रख लीजिए, किस्मत को चमक जा चमका दीजिए। अगर कांसे का बर्तन घर में है, आपका शुक्र शुभ और हो जाएगा। यदि सातवें घर में शुभ नहीं है शुक्र तो निशानियां क्या होंगी, अशुभ है तो क्या निशानियां होंगी, जरा विचार करते हैं। सातवां घर शुक्र का अपना घर होता है, यहाँ अशुभ होता ही नहीं, लेकिन यदि राशि नीच हुई, हम्म, कन्या में बैठा हो, अशुभ हो जाता है, मकर में हो जाए तो भी अशुभ हो जाता है। तो क्या होगा, अशुभ के समय ऐसा आदमी संतान से दुखी रहता है। जब संतान बड़ी हो जाए तो दुखी होगा, या फिर संतान से विघ्न आएंगे।
साले यानी अपने स्त्री के भाई के साथ कभी भी बिजनेस साझे में ना करें। ऐसे लोगों का पैसा ज़्यादातर औरत के ऊपर खर्च होता है। क्यों? कि स्त्री रोगी रहती है ज़्यादातर, जैसे तपेदिक और एड्स जैसे गुप्त रोग होने का भय रहता है। धन का नुकसान या चोरी जरूर होती है। अगर अशुभ शुक्र है, आपके साथ ऐसा हो रहा हो तो आपको मैं उपाय बता रहा हूँ। निशानियां क्या हैं कि आपकी स्त्री का रंग सांवला होगा और बिल्ली की जेर यानी झिल्ली चमड़े के पर्स में जरूर कहीं ना कहीं रखी होगी। नहीं रखी तो रखें परेशानियों से बचने के लिए। उपाय नंबर एक, सफ़ेद गाय का रक्षण करें, पालन करें। नंबर दो, विवाह के समय या बाद में गाय जरूर दान करें, गौ दान जरूर करें। नंबर तीन, बिल्ली की जेर को कंबल के टुकड़े में अपने पास रखें हमेशा, शुक्र सुखी बिताएगा आपका जीवन। और कांसे का बर्तन दहेज में ससुराल से जरूर लें, नहीं है तो मंगवा लें। सातवें घर तक शुक्र की स्थिति रही, आठवें घर में शुक्र अगर शुभ है तो क्या होगा? आठवें घर में आपका शुक्र है, अपनी कुंडली देखिए तो क्या होगा कि ऐसा आदमी स्त्री की जुबान का कहा हुआ शब्द पत्थर पर लकीर होगा। अगर स्त्री भी है और उसका आठवें घर में शुक्र शुभ है तो वो शुभ होगा, वो जब भी कभी भी झूठ नहीं बोलेगी, जो कह देगी करेगी। और आदमी है तो कहना ही क्या। अशुभ शब्द अगर बोल दिया मुंह से तो बहुत जल्दी पूरा होगा। और 25 साल की उम्र के बाद विवाह का फल उत्तम मिलता है। खास तौर से ऐसे लोगों को स्त्री वर्ग से लाभ मिलता है और स्त्री संसर्ग के समय इनको मुख और होठों का चुंबन करना अच्छा लगता है। ऐसे लोग भगवान के भक्त होते हैं और इनके पास जमीन जायदाद, गाजर खाने के बड़े शौक रखते हैं या गाजर की खेती इत्यादि करने में इनको रुचि होती है। शुभ की बात तो ये रही, अगर अशुभ हुआ शुक्र आठवें घर में तो क्या नुकसान करेगा? ससुराल की नैया डूब जाएगी।
और ऐसा आदमी अपने औरत से डर कर रहता है। क्यों? स्त्री का स्वभाव गर्म होगा, उग्र स्वभाव, बात बात में झगड़ा, रोगी होगी, बहन भाई से झगड़ा करेगी। ऐसा आदमी किए हुए उपकारों को मानता नहीं है। आपने अच्छा चाहे जितना किसी के साथ किया हो, लेकिन कई लोग आपकी बात नहीं मानते, तो ऐसे लोगों का शुक्र अष्टम स्थान अशुभ होगा। गुप्तांग में सुजाक होने का डर रहता है और पर स्त्री पर धन का खर्चा होता है। तो ऐसे लोग ससुराल को लूटने वाले, शादी के बाद कब्रिस्तान और शमशान, भौड़ी गाय रखने वाले, यानी जिसकी सींगें नहीं होती, ऐसे लोग रखते हैं, निशानियां हैं। उपाय में क्या करें? एक तो किसी से कभी भी भिक्षा ना लें या दान ना लें। रोजाना धर्म मंदिर में जाकर के अपना मत्था टेकें, सिर झुकाएं। चरी जिसको ज्वार बोलते हैं उसको जमीन में दबाएं। गंदे नाले से तांबे का पैसा या फूल उठाएं ना, वहां गिरा दें। बछड़े वाली गाय दान करें। गाय सफेद या अंगहीन ना हो, इतना ध्यान रखें। जिस गाय का दान आपने करना तो आपका शुक्र शुभ हो जाएगा, अशुभ से तो बचेंगे कम से कम। अब हम चलते हैं शुक्र नवे घर में। शुभ और अशुभ दोनों अवस्थाएं देखते हैं क्या होता है। जरा देखिए अपनी कुंडली, क्या आपका शुक्र नवे घर में है? यदि हाँ, तो यदि आपका शुभ है तो ये फल होगा। जैसे कि दादा, परदादा, बाप, इन सब के लिए आप जन्म के साथ ही शुभ हुए होंगे। जब आपका जन्म हुआ होगा तो उनकी तरक्की हुई होगी। जनता जनार्दन की सेवा करने वाला ऐसा लोग बहुत मेहनती और उच्च पद पर बैठने वाले होते हैं और इनका प्रेम विवाह होता है। धार्मिक विचारों वाले, तीर्थ यात्राओं में रुचि रखने वाले, खूब तीर्थ यात्राएं करते हैं। ऐसे लोगों की स्त्री बड़ी सुंदर, सुशील, सेवा करने वाली होती है। जब ये स्त्री के साथ संसर्ग करते हैं तो इनका स्वभाव होता है आनंद लेते हैं स्त्री के कंधों तथा स्तनों का चुम्बन करने में, मर्दन करने में। आपके आसपास नीम का वृक्ष जरूर होना चाहिए। चांदी का चौरस टुकड़ा आपके पास जरूर होना चाहिए। आपकी किस्मत को और बढ़ा देंगे। यदि नवे घर में शुक्र अशुभ है तो याद रखिए, जंग के मैदान में या किस्मत के मैदान में काली आंधी हर तरफ से अभाग्य दुर्भाग्य जागृत हो जाता है। गृहस्थ जीवन में दुख दर्द बढ़ जाते हैं। अगर चांदी की दीवारें हैं तो भी मिट्टी हो जाएंगी। खून की कमी होती होगी आपके शरीर में। बहन भाइयों के लिए अशुभ रहता है। पंद्रह से सत्रह वर्ष की आयु से ही ऐसे लोग नशेखोर हो जाते हैं जिनका शुक्र नीच का हो। नवे घर में, घर में नौकर नहीं टिकेंगे। आपके घर में एल्युमिनियम के बर्तन नहीं रहने चाहिए, अगर रखेंगे तो फायदा नहीं होता। ज़्यादातर आप एल्युमिनियम यूज़ करते होंगे। तो सबसे पहले क्या उपाय हम बताएंगे, इसमें चार उपाय हैं। मकान जब बनाएं तो नींव में चांदी और शहद रखें। चांदी की कटोरी छोटी सी बनवा करके उसमें शहद भर के दबा दें मकान की नींव में। दूसरा, जब भी एक कंगन ले लीजिए, चांदी का कंगन। हालांकि महिलाओं को, विधवा महिलाओं को चांदी का कंगन पहना जाता है, लेकिन ये केवल कंगन नहीं कहेंगे, इसको कड़ा टाइप छोटा सा पतला सा बना करके उसमें चूड़ी के ऊपर लाल रंग करवा दीजिए, मतलब कोई लाल रंग चढ़वा दीजिए और वो पहना दीजिए, आपका शुक्र शुभ हो जाएगा। नीम के वृक्ष में चांदी का चौरस टुकड़ा लेकर के दबा दीजिए और आयु के पच्चीसवें साल में विवाह ना करें ऐसे लोगों के माता पिता जिनका शुक्र नवे घर में नीच का हो। शुक्र दसवें घर में अगर शुभ है तो ऐसा आदमी बहुत दूर रहेगा बुरे कामों से। उसको लाभ क्या होगा? संगीत, फोटोग्राफी, गान बजान, श्रृंगार सामग्री इत्यादि इसके बिजनेस से उसको लाभ होगा। ट्रांसपोर्ट के काम से उसको लाभ होगा। जमीन जायदाद और धन संपत्ति उसके पास खूब होगी। ऐसा व्यक्ति ईमानदार और इंसाफ को तोलने वाला होता है। स्त्री के मुख और स्तनों का चुंबन करता है जब वो संसर्ग में आता है। ये शुक्र की शुभ की निशानियां हैं। इनके आसपास मोटर लारी जरूर होगी, कपास, बाग बगीचे इत्यादि इनके पास होंगे। अगर अशुभ हुआ शुक्र दसवें घर में तो संतान से चिंता, कष्ट और परस्त्री रत, दूसरे की स्त्री में ज़्यादा इंटरेस्ट रखने वाला, स्त्री अकल या आंखों से अंधी, बनते काम बिगड़ जाते हैं, विघ्न जरूर आएंगे, लंबी बीमारियों से दुखी होते हैं, गुप्तांग में आतशक, सुजाक इत्यादि होने का डर रहता है। अगर शुक्र हुआ नीच दसवें घर में तो उपाय क्या करें? ऐसे तो पहली बात इन लोगों को शराब कबाब बहुत अच्छा लगता होगा, आशिक मिजाजी के होंगे, बिल्कुल बंद कर दीजिए, नहीं तो आपका शुक्र और नीच का हो जाएगा। घर में पश्चिम दीवार बनाएं तो कच्ची बनाएं, छोटी सी दीवार कोई बना दे। और स्त्री के गुप्तांग को दही से धोएं शुक्रवार। कपिला गाय का दान करना चाहिए। शराब, मांस, मछली खाने पीने से बिल्कुल परहेज रखिए, नहीं तो आपका शुक्र और खराब हो जाएगा, परेशानियां आती जाएंगी। अगर शुक्र हुआ ग्यारहवें घर में, शुभ हुआ तो हर काम में भेदभाव रखने वाला और धन की कमी नहीं पाते हैं, और ऐसे लोग ज़्यादातर सभी के प्रिय होते हैं। सुंदर स्त्री और संतान से युक्त रहते हैं। फोटोग्राफी के कामों से धन, यानी कि फिल्मिंग के कामों से, एक्टिंग के कामों से धन लाभ होता है। ज्योतिष है, तंत्र मंत्र है, गुप्त विद्याओं में इनको बड़ी रुचि होती है ऐसे लोगों को। और स्त्री के साथ कम से कम तीन भाई होंगे स्त्री के। जब स्त्री के साथ संग संग करेगा तो उदर भाग का स्पर्श मर्दन करता है पेट के पास। हम्म? ऐसे लोगों के पास लड़कियां अधिक होती हैं, रुई की चीजें घर में ज्यादा होंगी। अगर अशुभ हुआ शुक्र तो घर की खजांची कभी भी शुभ नहीं होगी। जिसके पास पैसे की चाबी ताली रहती होगी वो कभी भी शुभ नहीं होगी। भाई बंधु और मित्रों से झगड़ा और विरोध पाने वाला ऐसा लोग होते हैं। ज़्यादातर हस्त मैथुन के शौकीन हो जाते हैं, वीरपात का रोग हो जाता है। ऐसे लोग स्त्रियों को ठगने में माहिर होते हैं और स्त्री घर की मुखिया अगर है आपके घर में तो तबाही जरूर आ जाएगी। इसलिए स्त्री को मुखिया ना बनाएं घर का। किसी की भी हो निंदा जरूर करेंगे आप, चाहे अच्छा आदमी हो, आप दूसरे की निंदा जरूर करते हैं जब शुक्र अशुभ हुआ तो। धन व्यापार में बार बार बदली जाएगी, यानी व्यापार की स्थिति बार बार बदली जाएगी, कभी ये धंधा कभी वो धंधा। ऐसे लोगों को अपने संतान से कष्ट भी होता है, लड़कियां ज़्यादा होती हैं। सिर्फ ऐसी स्त्री का एक ही भाई होगा, मतलब निशानियां देते हैं। ऐसे लोगों की स्त्री अपने ससुराल यानी कि अपने मायके को धन जरूर भेजती होगी।
चलिए क्या उपाय करें? दूध से बनी चीज़ों का प्रयोग करें और विवाह के समय कपिला गाय का दान करें। बुद्ध का उपाय करने से लाभ होगा, तेल का दान देने से कल्याण होगा और विवाह से पहले शुक्र की चीज़ें घर में जरूर रखें। अधिक जानकारी के लिए संपर्क में आए तो हम आपको उपाय और बताएंगे। शुक्र हुआ बारहवें घर में, शुभ है तो ऐसे लोगों की स्त्री संतान वाली, सुख वाली, और ऐसे लोग स्त्री की सेवा करते हैं, वायदे के बड़े पक्के होते हैं, सुख सुविधाओं से युक्त होते हैं। ज्योतिष विद्या में और अनेक गुप्त विद्याओं में इनको खोज करने की आदत होती है, हम्म? विज्ञान इत्यादि में इनकी रुचि होती है। संगीत में प्रेम, काम क्रीड़ा के समय स्त्री के मुख का, होठों का चुंबन करना इनको अच्छा लगता है। अगर अशुभ हुआ तो कष्ट सबसे पहले स्त्री पर ही आएगा, नास्तिक संतान मिलेगी, स्त्री से दुखी और स्त्री की सेहत खराब रहेगी। दूसरे की औरतों में ज़्यादा रुचि, इंटरेस्ट रहेगा। सुजाग इत्यादि एड्स वगैरह होने के चांस बहुत बन जाते हैं, इसलिए पराई स्त्रियों के साथ ऐसे लोगों को नहीं जुड़ना चाहिए। स्त्री का साथ ऐसे लोगों को केवल सैंतीस साल तक ही रहता है। बारहवें घर में शुक्र अशुभ हुआ तो, और सैंतीस साल से पहले पहले स्त्री मर जाती है। उपाय क्या करें जिससे ये सब चीज़ें ना होती हों? स्त्री के हाथों नीले फूल जमीन में दबवा दिए। स्त्री के हाथों से कोई चीज़ दान जरूर करवाएं शुक्रवार। देसी घी का दिया जरूर जलवाएं और चाल चलन को ठीक जरूर रखें। ठीक है। जिनका खराब हो या अच्छा हो उनको शुक्रवार का व्रत करना चाहिए। किसी का भी कोई भी मेहमान घर में आए तो उसको खाए पिए बिना ना जाने दें। घी, दही, कपूर आदि का धर्म मंदिर में दान करने से या जल प्रवाह करने से लाभ होता है। बछड़े खाली गाय या कपिला गाय का दान करें, बछड़े सहित। लेकिन यदि हीरा पहनते हैं और अच्छा है, हीरा नहीं है तो मोती धारण कर लें। गाय का दान, ज्वार का दान करना चाहिए। और स्त्री का कहना मानने वाले, इनका शुक्र कभी खराब नहीं हो पाता, तो स्त्री का कहना माने। इत्र और सेंट कपड़ों पर लगाएं, क्रीम पाउडर शरीर पर लगाएं। ऐसे लोगों की स्त्रियां पोशाक ठीक रखने और कभी फटे हुए कपड़े ना पहने, नहीं तो शुक्र और खराब आ जाएगा।
और अपनी स्त्री से दो बार विवाह करने से शुक्र ठीक हो जाता है। कभी भी फटी हुई जली हुई पोशाक पहनेंगे तो आपकी स्थिति फटी पुरानी हो जाएगी। और अगर शुक्र आपका उच्च का हुआ तो कभी भी दान न दें शुक्र की चीज़ों का। अगर शुक्र नीच का है तो शुक्र की चीज़ों का दान ले मत कभी भी। इस प्रकार से शुक्र के ये बारह घरों तक आपको मैंने ये उपाय बताए। अरे ये जो मैंने आपको बताया, बड़े गहरे में जाकर के बड़ी परिश्रम के साथ तीस वर्षों के मेहनत का प्रतिफल आपको बता रहे हैं। यदि आपको अच्छा लगता है तो उपाय करें। और मैं बार बार यही कहूँगा, यदि आप इस चैनल के मेंबर हैं तो ठीक है, नहीं है तो आप सब्सक्राइब कर लीजिए, शेयर कर दीजिएगा, ताकि आप लगातार जुड़े रहें और हम आपको ऐसी जानकारी हमेशा देते रहें। संपर्क के लिए डिस्क्रिप्शन में कई लिंक हैं, जैसे कि फेसबुक, इंस्टाग्राम, ईमेल इत्यादि। डायरेक्ट नंबर नहीं दिया हुआ है और उसके लिए वेबसाइट है W W W dot astroyugraj dot com पर आप जा कर के सीधे संपर्क भी कर सकते हैं, जिसमें आपको नंबर मिल जाएंगे। तो बस यहाँ तक, आगे हम फिर बात करेंगे। जय श्री कृष्णा।